Hey guys welcome back to my YouTube channel दोस्तों, आज मैं आप लोगों के साथ शेयर करने वाली हूँ रवा इडली की रेसिपी आप देख सकते हैं हमारा इडली कितना ज़्यादा स्पॉन्जी बना है, कितना ज़्यादा सॉफ्ट है और बहुत जल्दी आसानी से बन जाता है ये और ज़्यादा टाइम भी नहीं लगता इसे बनाने में। तो गाइस चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं और देखते हैं कि हम इस रवा इडली को कैसे बनाने वाले हैं। दोस्तों, इडली को बनाने के लिए मैंने यहाँ पे एक कप सूजी लिया है और इसे मैं एक बोल में डाल रही हूँ। दोस्तों, मैंने यहाँ पे मोटी सूजी का यूज़ किया है। आपके पास जो भी अवेलेबल है, आप उसे यूज़ कर सकते हैं। दोस्तों, सूजी को डालने के बाद मैंने यहाँ पे आधा कप लिया है दही। गाइस, आपके पास दही जितनी खट्टी होगी, उतना ही अच्छा हमारा इडली बनकर तैयार होगा। तो आप कोशिश करें कि आप खट्टी दही का इसमें यूज़ करें। दोस्तों, हमें दही और सूजी को अच्छे तरीके से मिक्स करना है और अगर ज़रूरत पड़ती है तो बीच बीच में पानी डालकर इसे बिल्कुल एक लम्स फ्री बैटर बनाना है इसका और बिल्कुल भी लम्स नहीं होने चाहिए। कंसिस्टेंसी मैं आपको मिक्स करने के बाद दिखा देती हूँ। अच्छे तरीके से मिक्स करने के बाद मैं इसमें डाल रही हूँ नमक और यहाँ पे मैंने आधा चम्मच नमक लिया। आप अपने स्वाद अनुसार नमक लीजिए और इसे भी अच्छे तरीके से मिक्सअप कर लीजिए। सो गाइज़ मैंने इसे अच्छे तरीके से मिक्स कर लिया और आप कंसिस्टेंसी को देख सकते हैं। हमारी कंसिस्टेंसी कुछ इस तरीके से है, ज़्यादा थिन भी नहीं है, थिक भी नहीं है और इस तरीके से आपको भी अपनी कंसिस्टेंसी को मेंटेन करना है। तो गाइज़ हमारा बैटर बनकर बिल्कुल तैयार हो गया। अब मैं इसे आधे घंटे तक रेस्ट करने के लिए छोड़ दूँगी ताकि हमारा सूजी अच्छे तरीके से फूल जाए। दोस्तों, आधे घंटे हो गए हैं और आप देख सकते हैं हमारा बैटर बिल्कुल फूल कर तैयार हो गया है और कंसिस्टेंसी आप देख सकते हैं इसकी इस तरीके से थिक कंसिस्टेंसी है। इडली को बनाने के लिए हमें थिक कंसिस्टेंसी की बैटर चाहिए होती है। अगर आपकी इससे भी ज़्यादा थिक है तो आप उसे पानी डालकर थोड़ा सा थिन कर लीजिए। इसके बाद मैंने यहाँ पे ले लिया है इडली स्टैंड और इस इडली स्टैंड में मैं सभी में ऑयल को अच्छे तरीके से लगा लेना है ताकि हमारा जो इडली है वो चिपके रही। स्टैंड तैयार हो गया। अब मैंने डाला है अपने बैटर में one four teaspoon baking soda डाला है, यानी कि खाने वाला मीठा सोडा डाला है और इसे डालकर हम अच्छे तरीके से मिक्स कर देंगे। आप चाहे तो आप यहाँ पे इनो का यूज़ कर सकते हैं। मैंने यहाँ पे एक पतीला ले लिया है और इसमें मैंने एक ग्लास पानी डाला है और इसे हम बॉईल करेंगे। दोस्तों, जब तक हमारा पानी में बॉईल आता है तब तक इस बैटर को हम लोग इडली स्टैंड में डाल लेंगे। तो मैं यहाँ पे डेढ़ चम्मच डाल रही हूँ। ध्यान रखिए कि आप बैटर को ज़्यादा ऊपर तक ना भरे, क्योंकि बाद में हमारा इडली भी फूलेगा। दोस्तों, अगर आपका इडली स्टैंड का साइज़ बड़ा है तो आप यहाँ पे दो दो चम्मच डालिएगा। मेरा छोटा है इसलिए मैं यहाँ पे डेढ़ चम्मच का यूज़ कर रही हूँ। दोस्तों, आप यहाँ पे एक चीज़ ध्यान दीजिए कि मेरा जो इडली स्टैंड का प्लेट है वो सब एक जगह पे है, तो आपको ऐसा नहीं करना। अगर आप ऐसा करेंगे तो आपका जो इडली है वो अच्छे तरीके से फूलेगा नहीं। आपको इस तरह से इडली स्टैंड को अपना प्लेस करना है। तो हमारा जो इडली का बैटर है बिल्कुल तैयार हो गया, इडली स्टैंड तैयार हो गया। अब हम इसे थोड़ा सा डैप कर देंगे और हमारा जो पानी है वो भी बिल्कुल बॉईल हो चुका है अच्छे तरीके से। तो अब हम इडली स्टैंड को इसमें रख देंगे और इसे हम ढक देंगे। इस समय पे मेरा फ्लेम लो मीडियम है और आपको इडली को इसी तरीके से 10 से 12 मिनट तक छोड़ देना है और उसके बाद हम इडली को चेक करेंगे। सो गाइज़ यहाँ पे मेरा हो चुका है पाँच मिनट और आप देख सकते हैं इडली हमारा फूल रहा है धीरे धीरे तो अभी हम इसे और भी पाँच छह मिनट पकने देंगे। और गाइज़ इस बात का ज़रूर ध्यान रखिए कि आप बिल्कुल भी ढक्कन को इस टाइम पे ना खोले। तो दोस्तों देखिए, हमारा यहाँ पे हो चुका है 10 से 12 मिनट और अब मैं इडली को एक बार चेक कर लूँगी। तो यहाँ पे मैंने इसे खोला और हमारा इडली बिल्कुल परफेक्ट बनकर तैयार हो गया। हमारा इडली पक भी चुका है तो अब मैं इसे निकाल लूँगी और ठंडा होने के लिए छोड़ दूँगी। दोस्तों, हमारा जो इडली है वो बनकर बिल्कुल तैयार हो गया, ठंडा हो चुका है तो अब हम इसे डीमोल्ड कर लेंगे और इस तरीके से चम्मच की मदद से आप इसे निकाल लीजिए, बहुत आसानी से निकल भी जाता है। और देखिए हमारा इडली कितना सॉफ्ट और स्पंजी बनकर तैयार हुआ है और बिल्कुल टाइम भी नहीं लेता है रवा इडली बनने में, इसे भिगोने के झंझट नहीं है, बहुत ज़्यादा फटाफट बन जाता है, ये इडली बहुत ज़्यादा टेस्टी भी लगता है और बहुत आसानी से बन जाता है। तो आप भी इसे ज़रूर बनाइए और अगर आपको आज का वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को एक लाइक ज़रूर कर दीजिएगा, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा और सब्सक्राइब के बगल में जो नोटिफिकेशन बेल आइकन है उसे भी क्लिक कर दीजिए। वीडियो को अपने फ्रेंड्स और फैमिलीज़ के साथ भी शेयर कीजिए ताकि उन लोगों के लिए वीडियो हेल्पफुल हो सके और मुझे नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताइए कि आपको ये वीडियो कैसा लगा। Thank you for watching.